संसार का सबसे बड़ा सुत्रा ही सुभश से सिग्रम जीवन में यह जहाँ जहाँ सुभ करने का आउसर मिले जहाँ जहाँ अच्छा करने का आउसर मिले वो आज ही कर लो कल के उपर मत डालो हमारी बड़ी गलती है हम हमेशा सुभ को कल के उपर डालते है और असुब को आज निप्टाते हैं यह हमारी जीवन के सबसे बड़ी खामी है और जिस जिसके जीवन में ये गलती है जिस जिसके जीवन में ये खामी है वो जीवन में कुछ नहीं कर पाया ना कुछ प्रात्त कर पाया ना कुछ हांसिल कर पाया ना अपनी मन्जिल तक पहुँच पाया ना जीवन में संतोस पाया कुछ नहीं प्रात्त कर पाया जिस जिस ने सुब को कल के उपर रखा जिसले मैं आपको कहना चाहता हूँ यह संसार का सबसे बड़ा सुत्र है सुबह से सिग्रम जब भी सुबह की भावना हो तुरंत कर लो हमारी बड़ी गलत आदत है हम सुबह को सिग्र नहीं कर पाते हम सीखे जीवन में हमारा अनुबह है इतने सालों का यह जीवन का अनुबह है कि हमने जब जब भी सुबह को कल के उपर ठेला वो सुभ रह गया है वो सायद नहीं कर पाई वो हमारे से नहीं हो पाया उस समय हो जाता तो हो जाता इसलिए कहा कि जीवन में गुल्डन चांस कभी कबार मिलता है सुभ करने का आउसर कभी कबार मिलता है यदि सुभ करने का आउसर हम गमा देते है तो सास्टकार भगवन कहते हैं कि हमारे जैसा मुर्ब इनसान और कोई नहीं आदमी की ऐं फित्रत है जब तक चीज प्राप्त न हो जाए समझना जब तक चीज प्राप्त न हो जाए उसके पीछे पागलों की तरह लगता है लेकिन जब प्राप्त हो जाए तो उसके सामने देखता भी नहीं है यह मनुष्यों की फित्रत है रविंद्र नात टागुर अपने जीवन में लिखते है कहा कि मैंने मेरे जीवन काल में करीबन 6,000 गाने लिखे हैं और जब मैं घाना लिखता था इतना रत हो जाता था इतना उस पे डूब जाता था दर्वाजा अंदर से बंद कर लेता था और घाना लिखता था इतना अधू तो लिखता था लिखते जाता था कभी 2 घंटे कभी 4 घंटे ने कभी-कभी तो 4 दिन हो गए ना भोजर न असना न खाना न पिना कुछ नहीं बस उसमें एकाकार होकर के लिखता था लेकिन जब लिख लेता था उसके बाद में छे हजार गाने मेने मेरे जिवन में लिखे लेकिन कभी उल्टा कर उसको देखे नहीं कलाकार जब मुर्थी बनाता है तो उतने उतना डूब जाता है, उतना एक मैं हो जाता है उतना रसमें हो जाता है, इतना उतमे एकाकार हो जाता है, लेकिन उसके बाद में वो उठा करके उसको देखता तक ये मनुस्यों की फित्रत है जब प्राप्ति करनी हो, तब इतना पुरुसारत करते, इतना भागते, इतना दोड़ते लेकिन अंतदह जब प्राप्त हो जाए उसके बाद में उसके सामने देखते तक आप एक घर बना रहे हो आप एक मकान बना रहे हो और एक चीज आपने सोच सोच के लगा, यहाँ ऐसा अच्छा लगेगा, यहाँ यह उपयोग में आएगा, यहाँ इस तरह से होगा, यहाँ इस तरह से होगा, लेकिन जिस दिन घर बनके आपके हाथ में आ जाए, प्राप्ती हो जाए, उसके बाद में आपको देखने तक का मन नहीं होता, यह मन कि फित्रा दे लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूँ कि रचनाकार गीत न देखे उसमें उसका कोई नुकसान नहीं है कलाकार मुर्ति न देखे उसमें उसका कोई नुकसान नहीं है हम घर बनाने के बाद में घर को न देखे उसमें हमारा कोई नुकसान नहीं है लेकिन जीवन म यही रोना रोता है और जब मौत अंततह सामने आती है तब हमें अफसोस होता है पस्तावा होता है कि जीवन में कुछ नहीं कर पाए इतना अधूत जीवन मिला इतना अधूत जीवन प्राप्त हुआ हम कुछ नहीं कर पाए पस्तावा करता है आपको पता नहीं है मनुष्य ज जातिस Πरण ज्यान बताया गया कि जब कोई हुटिस्ष्ट ज्यान का उदय हमारे जीवन में होता है तो जातिस claims उत्पन होता है और जिस कक्सा का 3-7 घ्यान उत्पन हुआ हुआ हो उस कक्सा हो जे हुआ हbene चैन चुअ क्षिकिन है एक हम ने बड़ी महनत्थ करी यह पहुंचने हैं बड़ा पुरुसार्थ किया है यहां पहुंचने के ौट य्येव हम भूझ गए और वापिस वही सब कामों में तूच्छा कामों में लग गए को हमारा जीवन समत हो आ रहा है वही हमारा समय पसार हो रहा है समय निकल रहा है और जीवन के जब अंतिम घड़ी आती है तो हम क्या करते हैं क्या करते हैं पस्तावा करते हैं कि जीवन में कुछ नहीं कर पाए फिर हमारी अनंद की यात्रा सुरू होगी जीवन में कुछ किया नहीं तो जाएंगे क हहां, कोई दूरगती में, कोई अलग अलग गतियों में, खोटी छोटी मोटि गतियों में, हमारा जण्म होγα, साधना के बाद अनिया की साधना के बाद अनियान जैनमों की यात्रा के बाद हम पुन हम आनमा को बहुत जनमा तक पुँरेंगे लेकिन तकलीव है महा पहुंचते पर आपने भूल जाएंगे के हम कितना कुम्मक्स टॉरी दो Will auto-90 ले लिखा कि मनुष्यक्ण से जनमा पहली कर ली अरे यहां तक कहते हैं कि आपने देव बन के परमात्मा का साइद इस पर सभी किया हो ऐसा भी हो सकता है लेकिन हम सब भूल जाते हैं और वापिस वही यात्रा हमारी सुरू होती है इसलिए मैं आपको कहना चाहता हूं सबज लेना सुभश्य सिक्द्रभ पुरानों में एक कहानी आती है याति नाम का एक राजा था सौ उसके पुत्र थे सौ साल का उसका आयूसे था अनेको रानिया थी बड़ा राज परिवार संपन्न परिवार था और जब उसके सौ साल जीवर के पुरे हुए तो यम दूत उसको लेने के लिए आये और कहा कि अब जाने का स कहानियों में तो यमदूत भी आते है यह ने का समय भी बताते हैं लेकिन हमारे जीवन में ना यमदूत आते हैं ना जाने का समय बताते हैं। सिधा बुलावा आ जाता है। कहा कि ययाती जाने का समय हो गया अरे कहां क्या बात करेंगा जाना कहां आपका मौत आ गया आपका यमदूद हूँ मैं लेने के लिए आया हूँ आपको लेकर के जाओंगा ययाती ने दो हाथ जोड़ लिए कि अरे क्या बात करें मैंने जीवन में कुछ किया ही नहीं कहा सौसाल गाओ सर तुम्हें मिला था कहा मुझे माफ कर दो मैंने जीवन में कुछ नहीं किया यही तुछे कामों में लगा रहा न जीवन में कुछ पाया न जीवन में कभी बैठ करके सांती से खुद के लिए सोचा ना कभी ध्यान किया, ना कभी चितना को प्रगट करने की कोशिश की मैं कुछ नहीं कर पाया मुझे माफ कर दो मुझे थोड़ा समय देता गिड़ गिड़ा रहा यहाती कहा कि अभी मैं नहीं जा सकता, मैंने कुछ किया नहीं जीवन यह यहाती की कथा नहीं है हमारे जीवन की कथा इस समझना, ध्यान से सुनना, दिमाग में बिठाना यम्दूत ने कहा कि मैं ऐसे तो नहीं जा सकता, किसी को तो लेकर के जाओंगा यहाति ने देखा सब के सामने, सब उने अपने मूह नीचे कर लिए, कोई जाने को तयार ने, कोई बेटा 25 साल का था, कोई 80 साल का था, कोई 70 साल का था, कोई 60 साल का था, सब अलग-अलग बैठे हुए थे, और जब उनके मन में भावाए कि पिता जी 100 साल में कुछ नहीं कर तो हमारे तो भी असी हुए हमने बढ़ा क्या कर लिया सबसे छोटा बेटा था जो जुवान था युवक अवस्ता में था युवन अवस्ता में था उसने का मैं चलोगा यमदूत ने कहा तुपागल हो गे ऩिरे निर्यान में भाई बैटे हुए तुर्फ सबसे छोटा है तुने जीवन में किया ही गे तब वो बेटे ने कहा कि मेरे पिता जी जब सौ साल में कुछ नहीं कर पाए तो मैं कौन सा कर लोगा मेरे भाई 80 साल में कुछ नहीं कर भाए तो मैं कौन सा कर लूँगा मैं आपके साथ चला जाओंगा तो कब से कम मुझे तो संतोस होगा कि पिता जी के लिए मैंने जीवन सार्थ कर दिया पिता जी मैंने 100 साल बाद ये कह रहे कि मैंने जीवन में कुछ ने किया, मेरा भाई अस्री साल बाद ये के रहा है, कि मैंने जीवन में कुछ ने किया, मैं कौन सा कर लूँगा, मैं क्या कर लूँगा, मैं आपके साथ चलने के लिए तेयार हूँ, यम्दूत जाते जाते ययाती को कहके गए कि मैं तुझे सो साल क जब यम्दूत वापिस आए तो यहाती वापिस गिड़ गिड़ाने लगा कि अरे पता ही नहीं चला कहां सो साल निकल गए पता ही नहीं चला भगवन मुझे माफ कर दे पता ही नहीं चला कहां सो साल में वापिस होई काम में मुझे लगता था 100 साल बड़ा लंबा पीरियर है बड़ा लंबा समय है बहुत कुछ में कर लूँगा लेकिन 100 साल हो गए मैं जान नहीं पाया मैं जाग नहीं पाया भगवन मुझे माफ कर दे थोड़ा और समय दे दे देखना हमारी फित्रत क्या हम यहीं करते है यहाति की कथा नहीं हमारे जीवन के कता है हमारे मेरे आपके सबके खुद के जीवन के कता है हम जीवन भर यहीं करते रहते है जब मुरुत की समय आता है तभी तो जागते है उसके पहले कहां जागते है उसके पहले कहां जानते है खुद की चेतना को कहा जगा था यम्दूत से कहा गिड़ गिड़ाने लगा के 200 साल में कुछ नहीं कर पाया और थोड़ा सा बेड़ा और पुरान में एक कहाने लिखी गई कि 1000 साल तक वो हर 100 साल पे यम्दूत आता था उसके एक बेटे को लेकर के जाता था लेकिन याति कुछ नहीं कर पाया और एक 1000 साल बच जब याति को लेकर के गए तबी भी रोही रहा था कि मैं जीवन में कुछ नहीं कर पाया आईू से की कोई वैल्यू नहीं आपके बास समय कितना है उसकी कोई वैल्यू नहीं समय का कितना सद उप्योग करते हो उसकी वैल्यू है उसलिए हमारे यहां पे कहा गया कि समय का उप्योग तीन तरह से किया जा सकता है आप समझेगा हमारे खुद की जीवन को याती मत बनाईगे हम याती जैसे बन गए हम रोते हैं गिर गिराते हैं दुखी होते हैं और उसको तो हजार साल का समय भी मिल गया हमको एक मिनिट एक्स्ट्रा मिलने वाली कि ने मिलने वाली एक सेकंड एक्स्ट्रा जब इंद्र महराजा परमात्मा महावीर को कहते है कि आपका आयुस्य एक समय के लिए बढ़ा दो परमात्मा ने कहा कि आयुस्य बढ़ाने की ताकात मेरे हाथ में भी तो नहीं है जब परमात्मा महावीर के सब्सक्ते ये हो सकते है कि मैं मेरा आयूस से नहीं बढ़ा सकता तो आप और हम यह कैसे सोच दे कि हम हमारा आयूस से बढ़ा देंगे समय को संभालो सुब शेजी ग्रम जीवन में बढ़ा जरूरी है सुब काम को तुरंत निपटाना जीवन में बढ़ा जरूरी है इसलिए मैं कहना चाहता हूँ समझ लेना तीन तरह से समय का उप्योग हो सकता है नमबर वन किलिंग टाइम समय को मार डालो कुछ नहीं करना, बैठे रहना हमारा अहित हो ऐसा काम करना, दारूपी ना, व्यसन करना जुआ खेलना और आज करीबन करीबन लोगों की फित्रत माननेता यही है इट ड्रिंक पार्टी करो, आनन करो, मजे करो जीवन में कुछ नहीं करना, हमारे खुद का हीतो, ऐसे काम पैसे देकर के संसार में लोग कर रहे हैं, कहा के किलिंग टाइप, वो समय को मार रहा है समय को खतम कर रहा है, और एक चीज़ समझ लेना जिसने समय को मार दिया वो समय उसको एक दिन जरूर मार देता है समय उसको खतम कर देता है कहा नंबर वन किलिंग टाइप, देख लेना हम किलिंग टाइम में तो नहीं आना हम हमारे समय को मार तो नहीं रहे ना कहीं न कहीं हमारा आहित हो ऐसा काम हमारे समय से नहीं कर रहे ना जो समय के लिए परमात्मा महभीर ने बार बार कहा हो कि समझ लेना जीवन में समय बड़ा बहुमुल्य है वोही समय हम घवा रहे हो ऐसी मुर्खता तो हम नहीं कर रहे हैं नंबर वन किलिंग टाइम नंबर टू यूजिंग टाइम समय का उपयोग करना जिससे ना प्रॉफिट ना लोस आपने नुक्सानों ऐसा तो नहीं किया कुछ लेकिन समय का उपयोग कर लिया दो घंटा टीवी देख लिया दो घंटा किसे के साथ बाते कर ली दो घंटा जीवन का कही टहलने गुमने में निकाल दिया जहां से आपको कुछ प्राप्त नहीं हुआ जहां से आपको कुछ पाना नहीं है उसा उप्योग आपने कर लिया बस समय को यूज कर लिया समय को पूरा करना था अरे आपको पता है जहाँ परमात्ना मावीर ने ये कहा है कि एक ख़ण भी हमारे जीवन के लिए बहमुल्या है एक भी ख़ण हमें गवानी नहीं है तब आज के समय में लोगों सोचते माना आप समय नहीं कड़ता है समय नहीं निकलता है क्या करें कि आपके पास दिशा नहीं है आपके पास ग्यान नहीं है आपके पास कोई लक्स नहीं है आपके भागने की कला नहीं है आपको रास्ते का पता नहीं है आपने जीवन में किसी का मारत दरसन लिया नहीं है उसलिए जीवन भर आप यही सोचते रहते हो समय कहां निकाले जो समझदार इंसान है वो यह सोचता है कि समय का उपयोग कैसे करें और जो ना समझ इंसान यह सोचता है कि समय कहां निकाले कहां पुरा हो कब जीवन खत्व हो यह सोचने वाले भी लोग संसार में कम नहीं है इसलिए मै कहना चाहता हो, number one, killing time, number two, using time, समय का use कर ले, लेकिन का तीसरा महत पुर्णा है, और तीसरे नमबर में का purchasing time, आप समय से कुछ पाते हो, purchase करते हो, समय आपकी मूरी है, जिस तरह से धन से बाजार में जाकर कि आप कुछ purchase कर पाते हो, कुछ खरीद पाते हो, कुछ प्रात्त कर पाते हो, सास्तकार भगवन कहते है, समय तुमारे जीवन का सबसे बड़ा तरह है, मैं तो कई बार कहता हूं कि जो धन के पीछे आप अपना समय गमा रहे हो बड़ा तुच्छ है, किसी को भी प्राप्त हो सकता, संसार में उसमें कोई बड़ी चीज नहीं है, लेकिन जो सम समय आप गमा रहे हो बड़ा किमती है, लेकिन आपको कहना जाता हूं, जिसने समय को देकर के कुछ जीवन में प्राप्त कर लिया, ध्यान प्राप्त कर लिया, चैतन्य प्राप्त कर लिया, जाग्रती प्राप्त कर लिया, भक्ती प्राप्त कर लिया, सेवा प्राप्त कर ल प्रेम भक्ति आराधना प्रवचन के अद्भुत संगम से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें गुरू प्रेम मिश्ण की यूट्यूब चैनल को और ताजा अपडेट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूले